Hi, I am Pawan Saini. बच्चों, आज मैं आपको जो है आव्यूह के रूप में समीकरण दी गई हैं और उन्हें किस प्रकार से हल करते हैं और वहाँ से उनके मान कैसे प्राप्त करते हैं निकालना बताऊंगा और मेरी वीडियो को आप एंजॉय लेंगे। देखिए, हमारा एक क्वेश्चन दिया गया है कि एक्स व वाई के मान बताएंगे। तो एक्स प्लस वाई के बराबर आपको दिया गया है एक आव्यूह में और एक एक्स माइनस वाई दिए गए हैं। तो यह दो सवाल दिए गए हैं जिसमें एक सवाल जो मैं खुद बताऊंगा और दूसरा सवाल आपको स्वयं करना है। तो देख लेते हैं पहला सवाल। तो फर्स्ट सवाल आप ले लेते हैं। यहाँ दिया है x plus Y बराबर पहली पंक्ति में है आपका सेवन ज़ीरो, दूसरी में है टू कॉमा फाइव। इसी प्रकार यहाँ देखते हैं आप इसका नाम दे देंगे, ये समीकरण आपने फर्स्ट दे दिया। सेकंड है x माइनस वाई बराबर आपकी पहली पंक्ति है थ्री कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा थ्री, ये आपकी दूसरी समीकरण है। इतना करने के बाद बच्चों आपको करना क्या है, किसी एक कॉफिशिएंट को बराबर कर लेंगे, लेकिन बराबर करने से पहले ये देख लेंगे कि दोनों समीकरण में कोई सा कॉफिशिएंट बराबर तो नहीं है। तो अब यहाँ देखते हैं कि यहाँ दोनों ही कॉफिशिएंट बराबर हैं, यहाँ दोनों में x के वन वन है और यहाँ दोनों में यहाँ वन है और ये माइनस वन है। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ हम आसानी जो होगी y वाले को हल करने में होगी, क्योंकि ये जोड़ने पे कट जाएंगे। तो हम क्या करते हैं, y वाले पार्ट को यहाँ लिख देंगे जोड़ने पर। जोड़ने पर बच्चों हमेशा क्या होता है कि डिफरेंट साइन के कटते हैं, यहाँ प्लस का है ये माइनस का है, तो ये तो आप आपस में काट देंगे। तो यहाँ इसको अगर ऐड करते हैं x और x, तो ये दो एक्स हो जाएगा। अब रही बात इसकी, तो इसमें जोड़ने का जो हिसाब है हमारा, पहली पंक्ति का पहला तत्व जुड़ेगा दूसरी पंक्ति के दूसरे तत्व में, ठीक है। तो यहाँ देखिए सात में अगर आप तीन जोड़ते हैं तो यहाँ दस हो जाता है। उसके बाद में दो में अगर ज़ीरो जोड़ते हैं तो यहाँ दो हो जाता है। उसी प्रकार नेक्स्ट देखेंगे, ज़ीरो में अगर आप थ्री जोड़ते हैं, यहाँ ज़ीरो में अगर आप ज़ीरो जोड़ते हैं तो ज़ीरो होगा, और फाइव में अगर थ्री जोड़ते हैं तो यहाँ एट होगा। एक बार दोबारा से सुन लेंगे। तो यहाँ जब आपने जोड़ने पर ये y वाला टर्म काट दिया तो x और x ये दो एक्स हो गया। जोड़ने का तरीका है, इसके पहले में आप इसको पहले को जोड़ेंगे तो सात में जब तीन जोड़ेंगे दस हो जाएगा। उसके बाद ज़ीरो में अगर ज़ीरो जोड़ेंगे ये ज़ीरो हो जाएगा। नीचे वाली पंक्ति में आते हैं, अगर दो में आप ज़ीरो जोड़ते हैं तो दो होता है, और पाँच में आप तीन जोड़ते हैं तो ये आठ हो जाता है। हमें तो x की वैल्यू चाहिए बच्चों यहाँ पे, तो यहाँ दो का डिवाइड कर देंगे तो x बराबर, जब दो का डिवाइड करेंगे तो यहाँ वन बाई टू जाएगा पहले, यहाँ टेन ज़ीरो टू एट। अब ये दो जो है प्रत्येक तत्व को भाग दे देगा अवयव को, तो x is equal to देखिए टेन में दो पाँच बार कटेगा, ये ज़ीरो होगा, दो से दो वन बार कटेगा, यहाँ फोर बार गया। यानी आपने x का जो मान प्राप्त कर लिया है। अब बच्चों x का मान जो है किसी भी पंक्ति में, किसी भी समीकरण में रखकर उसे ज्ञात कर लेंगे। मान लीजिए हम समीकरण फर्स्ट लेते हैं, समीकरण फर्स्ट से तो फर्स्ट को उतार लेंगे। आपकी फर्स्ट समीकरण है x प्लस वाई और आपका जो है seven comma zero seven zero है, ये टू फाइव है। यहाँ x की वैल्यू पुटअप कर देंगे तो यहाँ five zero one four plus y और ये आपका चल रहा है seven zero two five. Y की वैल्यू निकालनी है तो इसको ट्रांसफ़र कर देंगे तो यहाँ y is equal to हो जाएगा आपका सेवन ज़ीरो टू फाइव, यहाँ प्लस लगा लेंगे और इसका माइनस में जाएगा तो माइनस को अंदर भेज देंगे, तो माइनस के फाइव ज़ीरो हो गया, माइनस वन हो गया और ये माइनस के फोर हो गया। अब y इक्वल अब घटा देंगे सेवन में से अगर फाइव करते हैं तो ये टू हो गया, ज़ीरो में से ज़ीरो <clears throat> जोड़ते हैं तो ये ज़ीरो हो गया, यहाँ दो प्लस के हैं माइनस का वन है तो ये वन रह गया, सेवन यानी फाइव प्लस के हैं फोर नेगेटिव है तो ये वन हो गया। तो यहाँ इस प्रकार से हमने ये y का मान प्राप्त कर लिया और x का मान आप पहले ही प्राप्त कर चुके हैं। तो ये पहली समीकरण बच्चों मैंने हल करके दिखाई है। <clears throat> अब ये दूसरा क्वेश्चन जो आपको दिया गया है ये आपको घर से करना है और इसका जो कमेंट्स बॉक्स में आंसर देना है। तो आप बताएंगे मेरी वीडियो कैसी लगी है और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।